हेलो एवरीवन, मैं शरद यादव आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल glance Academy पर। आज है 1 जनवरी 2024 और आज नवीन वर्ष की, नए वर्ष की आप सभी को ढेर सारी बहुत बहुत बधाई हो। मैं उम्मीद करता हूं, आशा करता हूं कि ये साल आपका होना चाहिए जिसमें आप सिलेक्शन लेकर अपनी उम्मीदों और अपनी इच्छाओं को पूरा कर सके और आपके जो भी सपने हैं वो पूरे हो सके। इन्हीं सब बेस्ट विशेष के साथ glance Academy आपके RO/ARO और UPPCS 2024 के एग्जाम में पूरी तटस्थता के साथ खड़ी है और आप भी उतनी लगन और शिद्दत के साथ मेहनत करते रहें जिससे आपको सफलता जल्दी मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास, जो कि हम लोग कल की क्लास में कवर कर रहे थे Biology घटनाचक्र- 2023 के Short Notes, जिसमें हम लोगों ने वंशागति रोग को कंप्लीट कर लिया था और आज हम उसके आगे से शुरू करेंगे हीनताजन्य रोग। तो यहाँ पर अगर हम देखें कि हीनताजन्य रोग या असंक्रामक व अन्य रोग क्या-क्या होते हैं, तो इसमें अगर हम शुरू करें अपने टॉपिक को, तो यहाँ पर आपको देखना है कि हीनताजन्य का मतलब होता है कि किसी चीज की कमी होना। जैसे आपको कहते हैं ना कि भाई ये हम, अ, मेहनत करते हैं तो हमें फल मिलता है, अगर हम मेहनत नहीं करते तो हमें फल नहीं मिलता है। It means कि आपके पास अगर किसी चीज का वंचित हो जाना या किसी चीज की कमी हो जाती है तो कहा जाता है कि आप इन वस्तुओं से वंचित हो गए, इन वस्तुओं से हीन हो गए। तो इसीलिए हीनताजन्य का मतलब होता है जैसे पोषक तत्वों की कमी होना, विटामिन्स की कमी होना, आपके शरीर में आवश्यक जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, पोषण होते हैं, उनकी कमी होना, जिसकी वजह से जो बीमारी होती है वो हीनताजन्य कहलाती है। या फिर इन्हें हम असंक्रामक रोग भी कहते हैं, क्योंकि जो संक्रामक रोग होता है दोस्तों वो स्पेशली वायरस से होता है, जो कि एक जगह से दूसरी जगह पे फैलता है। लेकिन ये वायरस से रोग नहीं होता, बल्कि जीवाणुओं से, कवक से, फंगस से, इस तरीके से रोग होते हैं। अब जैसे अगर आप कहोगे कि रक्त में यूरिक एसिड बढ़ने से गठिया रोग होता है, जिसको हम अर्थराइटिस कहते हैं, क्योंकि जैसे जैसे आपके ब्लड में यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ती चली जाती है, वैसे वैसे आपके जोड़ों पे क्या होता है, जो ये साइनोवियल फ्लूइड होता है, साइनोवियल फ्लूइड मतलब एक जो चिकना जो पदार्थ होता है जो हड्डी के जोड़ों पे काम करता है, जैसे कोहनी की हड्डी हो गई, कलाई की हड्डी हो गई या घुटने का जोड़ हो गया, तो यहाँ पे वो साइनोवियल फ्लूइड जो होता है वो इसे चिकना बनाए रखता है, जिससे वहां पे वो अच्छी फंक्शनिंग करता है और काम अच्छे से कर पाता है। लेकिन जब वो धीरे-धीरे सूखने लगता है और ब्लड में यूरिक एसिड का लेवल बढ़ने लगता है, तो ऐसे में गठिया रोग बनने लगता है और अर्थराइटिस भी हम उसे कहते हैं। तो यहाँ पर यूरिक एसिड के बढ़ने से हो रहा है। उसी तरीके से एक बीमारी होती है ड्रॉप्सी दोस्तों, उसके लिए कुछ कारक जिम्मेदार होते हैं। जैसे अगर आप सरसों तेल का सेवन करते हैं और अगर उस सरसों के तेल में आर्जीमोन मिलावट है, आर्जीमोन का मतलब होता है दोस्तों पोस्ता, पोस्ता के दाने या पोस्ता के बीज होते हैं, अगर इसको पीस के मिलाया गया या किसी भी तरीके से, तो कहीं ना कहीं ये सरसों के तेल में अगर आर्जीमोन मिलाया जाता है तो ड्रॉप्सी जैसी बीमारी हो सकती है। या फिर साइनाइड अगर आप मिलाते हैं तो भी ड्रॉप्सी जैसी बीमारी होगी। और अगर उजला रंग मिलावट होता है यानी कि सफेद रंग, तो भी यह सरसों के तेल में मिलाने से हमें ड्रॉप्सी की बीमारी होती है अगर आप उसका सेवन करते हैं तो। अब यहाँ पर बात करेंगे कैंसर के बारे में कैंसर एक बहुत ही घातक बीमारी है, लाइलाज बीमारी है दोस्तों। तो कैंसर एक प्रकार की असंगठित ऊतक वृद्धि की बीमारी है। ध्यान देना, कैसी वृद्धि है? असंगठित। और जो कोशिकाओं में अनियंत्रित विभाजन, इस पे भी ध्यान देना, अनियंत्रित विभाजन तथा विकास के कारण होती है। क्योंकि कैंसर में क्या होता है, जो बॉडी की एक सेल होती है जो डैमेज होती है, जिसमें कैंसर के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। जैसे मान लेते हैं कि ये एक सेल है, ठीक है, इस सेल का नाम कुछ भी रख दो और इस सेल में कैंसर के सिम्टम देखने को मिलते हैं। लेकिन कैंसर में दिक्कत ये होती है कि ये आसपास की जितनी भी सेल होती है ना, उसमें विखंडन करती रहती है, आसपास की सारी सेल को डैमेज करती चली जाती है। और ये एक ऐसा विभाजन होता है जो अनियंत्रित विभाजन होता है। It means कि जिसको कंट्रोल ही नहीं किया जाता और पूरी बॉडी में ये धीरे धीरे ये कैंसर के सिम्टम्स फैलने लगते हैं और ये पूरी बॉडी में कैंसर बढ़ जाता है और इसी को हम कहते हैं अनियंत्रित विभाजन या असंगठित विभाजन। तो इसकी वजह से और इसके विकास की वजह से कैंसर जैसी बीमारी बढ़ती चली जाती है। आगे देखते हैं यहाँ पर, और हम आगे देखें तो वातोन्माद की बात करें, जिसको हम लोग हिस्टीरिया नाम का रोग कहते हैं। जो वात उन्माद होता है उसे हम हिस्टीरिया रोग भी कहते हैं। कभी-कभी मजाक के तौर पे ही या गलत भावना से प्रेषित होकर महिलाओं के साथ अभद्रता की जाती है और उनको ये भी कह दिया जाता है कि तुम्हें हिस्टीरिया रोग हो गया है क्या। माना कि रोग हिस्टीरिया जो है मुख्यतः महिलाओं में ही होता है, अविवाहित महिलाओं में ही होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी बीमारी को लेकर किसी महिला के ऊपर आक्षेप लगाएं, ये गलत बात होती है ना भाई। अगर आप पे कोई आक्षेप लगाए जातिगत आधार पे, लैंगिक आधार पे, नपुंसकता के आधार पे, तो आपको भी अच्छा नहीं लगेगा। इसी तरीके से महिलाओं के ऊपर ये आक्षेप नहीं लगना चाहिए। लेकिन ये जो बीमारी होती है ये जवान और अविवाहित महिलाओं को अधिक होता है और यह तंत्रिका तंत्र संबंधी रोग होता है, जिसमें बेचैनी होती है, बेहोशी होती है, घबराहट होती है, जी मिचलाता है। लेकिन जैसे ही उस महिला का विवाह हो जाता है तो धीरे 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 करके साल, दो साल, तीन साल, चार साल बाद ये बीमारी भी समाप्त हो जाती है। अब इसका विवाह और सेक्सुअल इंटरकोर्स से क्या रिलेशन है, इसके बारे में तो अभी मेरे को कोई जानकारी नहीं है, क्योंकि विवाह के पश्चात एक ही चीज बदलती है, वो होता है जैसे अविवाहित महिला होती है तो सामान्यतः उसके सेक्सुअल इंटरकोर्स के संबंध किसी से नहीं होते हैं, ठीक है। लेकिन विवाह होने के पश्चात उसकी जीवन शैली, खान पान, रहना सहना, उठना, पीरियड्स, वो सब तो नेचुरल है जो विवाहित होने से पहले भी थे। लेकिन एक चीज बदलती है, वो बदलता है सेक्सुअल इंटरकोर्स। तो हो सकता है उसकी वजह से कोई परिवर्तन आता हो बॉडी में, जिसकी वजह से ये बीमारी समाप्त हो जाती है। लेकिन एकदम से नहीं कि आज आपने विवाह किया और कल बीमारी समाप्त हो गई, एक समय लगता है, साल दो साल का समय लगता है, जिसके बाद ये बीमारी धीरे धीरे समाप्त हो जाती है। अब यहाँ पर हम बात करें तो एक बीमारी का नाम और आता है, सिलिकोसिस भी कहते हैं या इसे कभी-कभी सिलिकोसिस भी कह देते हैं। और ये फेफड़ों संबंधी बीमारी है जिसमें सिलिका श्वसन माध्यम से फेफड़ों में जाती है। जो सिलिका के जो कण होते हैं दोस्तों, जो आपको मुक्त वायुमंडल में देखने को मिलते हैं, जैसे जैसे आप श्वसन करते हो, जैसे जैसे आप सांस लेते हो, तो सिलिका आपके बॉडी में, फेफड़ों में प्रवेश करती चली जाती है और जिसकी वजह से एक बीमारी होती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, जिसको हम लोग सिलिकोसिस या सिलिकासिस भी कहते हैं। अब यहाँ पर एक चावल के बारे में बात करें जो गोल्डन राइस के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन उसी का एक और वेरिएंट होता है जिसमें हम लोग ये मानते हैं कि पॉलिश किए हुए चावल होते हैं और इनके उपयोग से बेरी बेरी रोग होता है। क्योंकि असल में बेरी बेरी जो रोग होता है वो तो होता है दोस्तों विटामिन बी वन की कमी से, लेकिन पॉलिश किए हुए चावल से इसका क्या संबंध है? क्योंकि इसमें पर्याप्त मात्रा में थायमीन नहीं होता है, अर्थात विटामिन बी वन की कमी होती है। जो चावल आपके पॉलिश किए होते हैं, जो सामान्यतः बहुत ज़्यादा वाइट में शाइनिंग करते हैं या किसी और कलर में शाइनिंग करते हैं, बहुत चमकते हुए चावल होते हैं पॉलिश किए हुए, तो सामान्यतः जब चावल को पॉलिश किया जाता है ना, तो उसमें जो विटामिन बी की मात्रा होती है, विटामिन बी वन की, वो धीरे धीरे खत्म हो जाती है पॉलिश करते करते, तो जिसकी वजह से बी वन की मात्रा कम हो जाती है। और इससे आप रेगुलर अगर उस चावल का प्रयोग कर रहे हो तो आपको एक समय के बाद बेरी बेरी रोग हो जाएगा। एक रोग होता है बुलिमिया नर्वोसा, ये कई बार पूछा जाता है, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना कि बुलिमिया नर्वोसा एक भोजन संबंधी विकार होता है। किसी व्यक्ति का कोई नियंत्रण ही नहीं होता है कि वो कब तक भोजन करना है और कब उसे रोका जाए, अर्थात अत्यधिक भोजन का सेवन करना। जैसे मैंने एक साउथ कोरिया की मूवी देखी थी, उसमें एक स्ट्रॉन्ग गर्ल करके जो है कि या स्ट्रॉन्ग फैमिली करके वो उस मूवी का नाम होता है, तो उसमें लड़की का जो भाई होता है वो बुलिमिया नर्वोसा नाम की बीमारी से ग्रसित होता है। वो इतना मोटा होता है और वो बार बार खाता है, मतलब उसे पता ही नहीं रहता वो कितना खाता है। करीब करीब मैं मान के बता सकता हूँ, उस मूवी मैंने देखा कि करीब वो पाँच से दस थाली भोजन कर लेता है। हम लोग एक थाली भोजन नहीं कर पाते जिसमें पाँच छः रोटी, थोड़ा सा चावल, सब्जी, दाल, अचार वगैरह हो, लेकिन वो पाँच से दस थाली भोजन कर रहा है, फिर भी वो नहीं रुकता है। उसको जबरदस्ती उसकी मम्मी रोकती है, उसके पापा रोकते हैं कि बेटा बस कर, फट जाएगा नहीं तो, बहुत खा लिया तूने। तो ये वो बीमारी थी बुलिमिया नर्वोसा, जिसमें व्यक्ति को पता ही नहीं होता है कि हम कितना खा रहे हैं। एक होता है नॉर्मली आदमी एक थाली खाता है खाना, नॉर्मल खाना खाता है, फिर भी उसका फैट बढ़ता जाता है, तो वो किसी और वजह से भी हो सकता है, जेनेटिक प्रॉब्लम भी हो सकती है, उसके फैमिली में सभी लोग मोटे हों, या फिर वो जो भी खाना खा रहा है वो ज़्यादा तेज़ी से डाइजेस्ट कर रहा है और ज़्यादा अपने अंदर एनर्जी प्रोड्यूस कर रहा है, इसलिए वो और फैट बढ़ रहा है। लेकिन जो बुलिमिया नर्वोसा के लोग होते हैं वो मोटे तो होते ही होते हैं, लेकिन वो खाते बहुत हैं और उनको ये पता ही नहीं होता है कि हमें कब रोकना है। मतलब दस रोटी, बीस रोटी, पचास रोटी, सौ रोटी खाने के बाद भी वो नहीं रुकते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि मेरी भूख और लगती जा रही, और लगती जा रही, जबकि ऐसा नहीं होता है। फिर इसी तरीके से एक रोग होता है बच्चों में, ब्लू बेबी सिंड्रोम जिसे हम कहते हैं। अच्छा, यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आप लोग चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ चैनल को कर लेना सब्सक्राइब दोस्तों, क्योंकि ये जो सीरीज़ है आपके R O R O exam, U P P C S exam 2024 जिसका नोटिफिकेशन आ चुका है, एक शॉर्ट नोटिफिकेशन, हो सकता है आज कल से फॉर्म भी भरना शुरू हो जाएगा।
और बीपीएससी, एमपीपीसीएस जितने भी स्टेट पीसीएस हैं उन सभी के लिए ये एग्जाम के लिए बेहद ही सीरीज इंपॉर्टेंट है, क्योंकि घटनाचक्र पूर्वावलोकन सीरीज बहुत ही महत्वपूर्ण होती है आपके प्रीलिम्स को निकालने के लिए। और उसके Short Notes हम लोगों की टीम के द्वारा बनाए गए, जो पूरे यूट्यूब पर एकमात्र प्लेटफॉर्म है हम लोगों का glance Academy. बाकी कहीं भी इस तरीके के हैंड रिटन Short Notes नहीं मिलेंगे जिसमें आपको complete chapter, complete PYQ, complete explanation को इंक्लूड करते हुए, इंटरलिंकिंग करते हुए चीजें तैयार कराई गई हों। और साथ ही साथ Indian Geography कंप्लीट हो गई, इंडियन पॉलिटी कंप्लीट हो गई, Biology भी कंप्लीट हो जाएगी। कल एक और क्लास आएगी तभी, आज की क्लास और कल की क्लास। इसके बाद Biology कंप्लीट, एनवायरनमेंट ऑलरेडी 2 से 3 क्लास हो चुकी हैं, मॉडर्न हिस्ट्री की भी आज क्लास शुरू हो जाएगी। तो लगातार आप इस नोट्स के साथ आप तैयारी अच्छे से कर सकते हो। और इसकी PDF को अगर आप परचेस करना चाहते हो तो वीडियो के नीचे दिया गया एक WhatsApp नंबर है जिस पे आप मैसेज कर सकते हो और जहां से आप PDF को परचेस कर सकते हो और साथ ही साथ आप उसकी प्रिंट आउट निकालकर बेहतर तैयारी हमारे साथ कर सकते हो। इसके बाद मैं आपको करंट अफेयर्स और RO/ARO के पीवाईक्यू और टेस्ट सीरीज भी जल्दी ही शुरू करूंगा। तो चलिए दोबारा आते हैं टॉपिक पे। तो चलिए टॉपिक पर दोबारा देखते हैं कि ब्लू बेबी सिंड्रोम यानी कि बच्चों में जो है कि सिंड्रोम ये पाया जाता है ब्लू बेबी के रूप में। अगर हम बात करें तो ये दो तरीके से होता है, ध्यान देना, दो तरीके से ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। एक तो होता है दूषित जल में जब नाइट्रेट की मात्रा अधिक होती है और हम उस दूषित जल का बार बार बच्चे को सेवन करा रहे होते हैं तो धीरे धीरे उसकी बॉडी के मुख्य मुख्य पार्ट जैसे होठ वगैरह हो गए या बॉडी के और पार्ट हल्के नीले पड़ने लगते हैं और जिसकी वजह से बच्चे की मृत्यु भी हो जाती है, क्योंकि आप उसे दूषित जल पिला रहे हो। तो इससे जो होने वाली बीमारी होती है उसे हम कहते हैं ब्लू बेबी सिंड्रोम। तो दूषित जल में क्या होता है, नाइट्रेट की अगर अधिकता है तो ये प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर रक्त में मिथेमोग्लोबिन, ठीक है, मिथेमोग्लोबिन की अगर अधिकता हो रही है तो भी बच्चे को ब्लू बेबी सिंड्रोम होगा, क्योंकि आरबीसी के हीमोग्लोबिन से नाइट्राइट की क्रिया से होता है। क्योंकि हमारी बॉडी में जो जल के माध्यम से नाइट्रेट पहुंच रहा है तो वो कहीं ना कहीं हीमोग्लोबिन से क्रिया करता है और नाइट्रेट नाइट्राइट के रूप में क्रिया करता है, जिसकी वजह से मिथेमोग्लोबिन तैयार हो जाता है। तो चाहे रक्त में मिथेमोग्लोबिन बन जाए नाइट्राइट की क्रिया से हीमोग्लोबिन से, या फिर दूषित जल में नाइट्रेट की अधिकता से, तो इस वजह से ब्लू बेबी सिंड्रोम बच्चों में देखने को मिलता है। और इसी तरीके से जो एक हार्ट अटैक की बीमारी होती है, क्योंकि देखिए दोस्तों हम लोग अब बीमारी वाले चैप्टर के लास्ट पॉइंट पे चल रहे हैं, फिर अदर चैप्टर्स को हम लोग लेके आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो हार्ट अटैक के पहले घंटे को गोल्डन आवर कहा जाता है और इसे बचाने हेतु बीटा ब्लॉकर औषधि का प्रयोग होता है। जैसे किसी व्यक्ति को हार्ट अटैक आता है तो स्टार्टिंग में जो है कि 1 आवर इतना इंपॉर्टेंट होता है कि जहां पे डॉक्टर पूरा एफर्ट करके बीटा ब्लॉकर नाम की दवाई देकर उसको बचा सकते हैं। तो इसीलिए कभी-कभी आप मूवी में देखोगे कि डॉक्टर कहते हैं कि आप बहुत ही सही समय पर इनको हॉस्पिटल लेकर आ गए, अदरवाइज थोड़ी सी देर होती तो शायद हम नहीं बचा पाते। तो गोल्डन आवर होता है जिस समय डॉक्टर के पास पूरी ताकत होती है कि वो उसे बचा लेता है व्यक्ति को।
अच्छा, पोटेशियम की बात करें तो ये हृदय धड़कन को सुचारू एवं नियंत्रित रखता है और सबसे अच्छा स्रोत इसका सेब होता है। यानी जो हार्ट के पेशेंट होते हैं उनके हार्ट को अच्छा रखने के लिए, उनके हार्ट को स्वस्थ रखने के लिए पोटेशियम की मात्रा अधिक होनी चाहिए और पोटेशियम सबसे अधिक सेब में होती है, इसलिए हार्ट के पेशेंट को सेब का सेवन जरूर करना चाहिए। अब यहाँ पे देखें कि अगर पोटेशियम की कमी होगी तो इससे बीपी का रोग होगा, यानी कि लो बीपी का रोग होगा, निम्न बीपी जिसे कहते हैं लो बीपी, अर्थात कि ब्लड प्रेशर जो है कि उसका डाउन रहेगा, ये बीमारी उस व्यक्ति को होगी। अब इसके बाद बात करें कि यदि मूत्र में एल्बुमिन आ रहा है तो किडनी फेल होने की आशंका रहती है। और हालांकि एल्बुमिन रक्त में पाया जाने वाला एक प्रोटीन होता है, तो एल्बुमिन क्या होता है दोस्तों? ये प्रोटीन होता है। अब जैसे किसी व्यक्ति का प्रोस्टेट अगर बढ़ गया है या, और सामान्यतः ये जो बीमारी होती है दोस्तों ये मुख्यतः पुरुषों में पाई जाती है। प्रोस्टेट एक ऐसा पार्ट होता है जहां पर हमारा पेशाब पूरा एकत्रित होता है, फिर हम मूत्र नली के माध्यम से उसे बाहर करते हैं। क्लियर है इतनी बात? लेकिन अगर किसी व्यक्ति को पेशाब में इन्फेक्शन है और वो बार बार पेशाब जाता है, हर आधे घंटे पे, हर 10 मिनट पे, हर 20 मिनट पे, उसको महसूस होता है कि मुझे पेशाब पूरी तरीके से नहीं हो पाया, मुझे बार बार पेशाब आ रहा है, अगर इस तरीके का फील होता है तो इस तरीके का इन्फेक्शन हो रहा है और इन्फेक्शन पे अगर आपने प्रॉपर ध्यान नहीं दिया, रेगुलर उसकी दवाई नहीं की, तो ऐसा भी हो सकता है कि धीरे धीरे वो इन्फेक्शन क्या करेंगे, जो ब्लड में यूरिया पाई जाती है, सॉरी ब्लड में जो एल्बुमिन पाई जाती है, जो कि एक प्रोटीन होती है, जो किडनी के द्वारा जब ब्लड का फिल्टर किया जाता है, ब्लड की सफाई की जाती है, तो उस दौरान ये एल्बुमिन ब्लड से निकल के मूत्र नलिका के माध्यम से बाहर आने लगती है और जिससे क्या होता है, हमारे रक्त में प्रोटीन की कमी होने लगती है और इससे किडनी फेल हो जाती है, किडनी फेल हो जाती है। तो ऐसे में डायलिसिस वगैरह ये सब फिर करना पड़ता है, फिर ज़्यादा समस्या बढ़ती है। तो अगर आप में से किसी की फैमिली में भी ऐसा कोई केस हो कि बार बार अगर उसे पेशाब जाना पड़ता है, इन्फेक्शन हो रहा है, तो प्लीज़ उस पर ध्यान दीजिए और इस प्रॉब्लम को जितना जल्दी हो सके उतना सही करिए। फिर आगे देखते हैं कि लंबे समय तक अगर हम उपवास रखते हैं तो सर्वाधिक जो प्रभाव होता है वो हमारे किडनी यानी गुर्दे अर्थात वक्र पर होता है। जैसे आप 10 दिन, 20 दिन, 25 दिन, 50 दिन का अगर आप अनशन करते हो, जैसे जतिन लाल मॉडर्न हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा कि जतिन दास जी ने उपवास रखा था एक लंबे समय तक, तो उससे क्या हो गया कि किडनी पर प्रभाव ज्यादा पड़ता है और फिर उनकी मृत्यु हो गई। अब यहाँ पे कुछ हमारे पास कारक हैं जिनसे होने वाली बीमारियों की पहचान करते हैं, उनका समाधान करते हैं। जैसे आर्सेनिक 74 की बात करें तो ये ट्यूमर की पहचान करता है। कोबाल्ट 60 की बात करें तो ये कैंसर की बात करता है जो ल्यूकेमिया होता है। ल्यूकेमिया क्या होता है दोस्तों? जब डब्ल्यू सी, डब्ल्यू बी सी में अचानक बहुत तेजी से वृद्धि होती है, यानी व्हाइट ब्लड सेल में अचानक बहुत तेजी से वृद्धि होती है, तो उसी को हम कैंसर या ल्यूकेमिया कहते हैं। आयोडीन 131 की बात करें तो थायराइड ग्रंथि होती है इसमें।
और सोडियम 24 की बात करें तो रक्त व्यतिक्रम होता है। फास्फोरस 32 की बात करें तो श्वेत रक्तता का उपचार होता है, it means कि डब्ल्यूबीसी का उपचार यहाँ पर किया जाता है। तो आपसे पूछा जाता है कि आर्सेनिक 74 का प्रयोग किसमें किया जाता है, तो भाई आप कहोगे ट्यूमर को पहचानने के लिए। कोबाल्ट का प्रयोग कैंसर जो कि ल्यूकेमिया कैंसर के समाधान के लिए, आयोडीन 131 थायराइड ग्रंथि के लिए, सोडियम 24 रक्त व्यतिक्रम यानी कि रक्त के बारे में जो पूरी जानकारी लेनी होती है, और फास्फोरस 32 ये भी डब्ल्यूबीसी के उपचार के लिए होती है, जो कि एक प्रकार का ये भी कैंसर में काम आती है। अब यहाँ पर आप देखोगे कि रक्त कैंसर जिसे हम लोग कहते हैं ब्लड कैंसर, जो कि ल्यूकेमिया कहलाता है, इसके उपचार हेतु फास्फोरस 34 और कोबाल्ट 60 इन दोनों का ही प्रयोग किया जाता है, क्योंकि कोबाल्ट 60 गामा किरणें उत्सर्जित करती हैं और गामा किरणों से हम क्या करते हैं, यूवी थेरेपी करते हैं। कौन सी थेरेपी करते हैं? जो कि अल्ट्रावायलेट रेज के द्वारा जो थेरेपी की जाती है, पर्टिकुलर एक्सरसाइज कराई जाती है, तो उसी को हम लोग कहते हैं। और ये कोबाल्ट 60 से गामा किरणें इसलिए उत्सर्जित होती हैं। फिर वहीं अगर हम इंफ्रारेड विकिरण की बात करें जो कि अवरक्त विकिरण, और इसको कौन उत्सर्जित करता है, इसको सामान्यतः पृथ्वी के द्वारा उत्सर्जित किया जाता है। इसका उपयोग मांसपेशियों में दर्द के उपचार में किया जाता है। ओंकोजीन की बात करें तो ये एक असामान्य जीन है जो कि कैंसर यानी कि कर्क रोग के लिए उत्तरदायी माना जाता है। तो ये एक असामान्य जीन है जो कि कर्क रोग के लिए उत्तरदायी होता है, अर्थात कैंसर के लिए उत्तरदायी माना जाता है। फिर यहाँ पे एक वर्ड आता है अपरूपांतरण। अपरूपांतरण एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा रक्त या लसिका तंत्र में कैंसर कोशिकाएं दूसरे स्थानों या अंगों तक फैलती हैं और यह कैंसर का थर्ड स्टेज होता है। इसका मतलब होता है कि मेटास्टेसिस। मेटास्टेसिस क्या होता है? रक्त या लसिका तंत्र में जो कैंसर कोशिकाएं होती हैं ना, जो कैंसर जिन सेल में जो है कि प्रभावित होता है, जिन सेल को प्रभावित कर चुका होता है, वो क्या होता है, बहुत तेजी से दूसरे स्थानों या दूसरे बॉडी पार्ट तक फैलती चली जाती है और इसे ही कहते हैं कैंसर का थर्ड स्टेज। इट मीन्स कि डेंजर जोन। अब जैसे मान लीजिए आपके पैर की किसी मांसपेशी में कैंसर का पार्ट बना हुआ है, कैंसर के जो है कि सिम्टम्स है किसी सेल में, लेकिन वो सेल इतनी तेजी से ग्रो कर रही है, अभी मैंने ऊपर पढ़ाया अनियंत्रित जो है कि उसमें विघटन होता है, या यूं कहें कि कोशिका विभाजन अनियंत्रित तरीके से होता है, जो कंट्रोल नहीं होता है, जो पूरे पैर को फिर कवर कर लेती है। मान लीजिए जांग में अगर कहीं पे कोई ऐसे इन्फेक्शन है जो कैंसर का प्रतीक है या कैंसर उसे बता दिया डॉक्टर ने कि ये पार्ट कैंसर का हो चुका है, इसमें कैंसर हो गया, तो वो बहुत तेजी से पूरे के पूरे पैर में फैल जाएगी, नीचे घुटने, पिंडली, एड़ी, और हो सकता है ऊपर उठते उठते कूल्हे और कमर में भी वो तेजी से फैल जाती है। और इसी को हम कहते हैं कैंसर की थर्ड स्टेज, जब पूरे मांसपेशी को ही नहीं पूरे पैर को काटना पड़ जाता है, तो इसे बहुत ही खतरनाक माना जाता है। फिर एक आयनीय विकिरण होती है, यानी आयोनाइज्ड जो विकिरण होती है, ये वह कारक है जो कर्क रोग यानी कैंसर उत्पन्न कर सकता है और उसका उपचार भी करता है, यानी कि कारण और समाधान दोनों होता है। जो आयोनाइज्ड विकिरण होती है, रेज होती है, जो आयनीकरण होती है, वो कैंसर का इलाज भी करती है और कैंसर का कारण भी बनती है। जैसे बहुत सारे जो पेशेंट का इलाज होता है, जैसे एक्सरे करने वाली जो मशीन होती है, जहां पे स्टाफ काम कर रहा होता है। अब वो एक्सरे मशीन में रोज जो है कि करीब 100 एक्सरे, 150 एक्सरे सरकारी अस्पताल में निकाल रहा है, लेकिन एक्सरे भी क्या है, एक तरीके से एक्स रेज, वो एक विकिरण है जो आयोनाइज्ड विकिरण जो उसकी बॉडी में लगातार एंट्री कर रही है और बॉडी में एंट्री करने की वजह से वो कारण बन सकता है कैंसर का, कैंसर जैसी बीमारी उसकी बॉडी में ग्रोथ कर सकती है। लेकिन बाद में उसी एक्सरे से, अल्ट्रावायलेट रेज से, यूवी रेज से उसका इलाज भी किया जाता है। तो आयनीकरण क्या होती है, ये एक ऐसी विकिरण होती है जो कारण भी बनता है और समाधान भी बनता है। वीडियो अच्छी लग रही है तो दोस्तों लाइक कर देना और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक बाकी इसकी क्लासेस नहीं देखी है तो आप लोग जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही फायदा मिलेगा आपको, बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। इसी तरीके के प्रश्न आपको RO ARO में देखने को मिलेंगे और UPPCS में भी देखने को मिलेंगे। इससे कुछ भी डिफरेंस नहीं होगा, इसलिए बेनिफिट आपका ये रहेगा कि आप अभी से इसको अच्छे से तैयार कर लीजिए। अब आगे देखते हैं यहाँ पर कि विकिरणों के माध्यम से सर्वाधिक जो हानि होती है वो आंख को प्रभावित करती है, जबकि सबसे कम प्रभावित होता है मस्तिष्क। ठीक है, मस्तिष्क जो है कि आपका विकिरण से कम प्रभावित होता है, लेकिन आंखें विकिरण से सबसे अधिक प्रभावित होती हैं। अब यहाँ पे एक वर्ड होता है IMRT, इसका मतलब होता है तीव्रता अधिमिश्रित विकिरण चिकित्सा। तो अब हम आगे देखते हैं कि IMRT यानी कि तीव्रता अधिमिश्रित विकिरण चिकित्सा कैंसर समाधान की एक नवीन तकनीक है जिसमें स्वास्थ्य कोशिकाओं को बचाते हुए कैंसर प्रभावित कोशिकाओं को नष्ट करना होता है। क्योंकि आप देखोगे जो भी अल्ट्रावायलेट रेज के द्वारा, जो भी यूवी रेज के द्वारा जो एक्सरसाइज की जाती है, जिसको हम लोग कीमोथेरेपी भी बोलते हैं, उसके द्वारा क्या किया जाता है कि जब हम अच्छे मतलब जो खराब डैमेज किरणें होती हैं, जो डैमेज जो हमारी कोशिकाएं होती हैं, हम उसे जब क्या करते हैं कि हम उसे समाप्त कर रहे होते हैं, तो उसी दौरान हमारी जो अच्छी कोशिकाएं होती हैं वो भी डैमेज हो जाती है। तो इससे क्या होता है, बॉडी में और भी ज़्यादा नुकसान होता है कि भाई हम खराब की खराब जो है कि कर भी रहे हैं डैमेज, जो है कि जो डैमेज कोशिकाएं उसे हम मार भी रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ हमारी बेहतर या अच्छी वाली कोशिका जिसे हम गुड सेल कहते हैं वो भी समाप्त हो रही है। लेकिन IMRT तीव्र जो तकनीक है इसके द्वारा केवल और केवल अब बैड कोशिकाएं, जो खराब कोशिकाएं, कैंसर प्रभावित कोशिकाएं, केवल उनकी मृत्यु हो रही है और अच्छी कोशिकाओं को बचाया जा सकता है। और इंटरफेरॉन की बात करेंगे तो यह एक प्रोटीन होता है जो गुर्दे एवं रक्त कैंसर के उपचार हेतु प्रयोग होता है। फिर आगे देखते हैं, प्रमस्तिष्क या अंगघात मस्तिष्क कहते हैं, प्रमस्तिष्क अंगघात या प्रमस्तिष्क पक्षाघात, या इसको सेरेब्रल पॉलिसी भी कहते हैं, इन शॉर्ट इनको हम सीपी भी कहते हैं, जिसमें क्या होता है ब्रेन में ही जो है कि पैरालाइज्ड हो जाता है, ब्रेन ही हमारा लकवा हो जाता है। और ये एक मस्तिष्क संबंधी विकार होता है जो कि छोटे बच्चों में होती है, जिससे शारीरिक नियंत्रण कठिन हो जाता है। क्योंकि शारीरिक नियंत्रण बनाए रखने के लिए आपको पता है कि सेरेब्रम और साथ सेरेब्रम और हाइपोथैलेमस की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है और ये सभी मस्तिष्क के एक इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। लेकिन होता क्या है कि मस्तिष्क में ही जो है कि लकवा लग जाता है, यानी कि पक्षाघात हो जाता है, जिसकी वजह से जो मस्तिष्क होता है, जो वहाँ के न्यूरॉन्स होते हैं, जो वहाँ की तंत्रिका सिस्टम होती है, वो अच्छे से फंक्शनिंग नहीं कर पाती और बच्चा प्रॉपर ना तो चल पाता है, ना बैठ पाता है, ना वो बोल पाता है, यानी उसकी बॉडी पे उसका कोई कंट्रोल ही नहीं रहता है। इसी तरीके से एक अल्जाइमर नाम की, अल्जाइमर से प्रभावित होने वाला जो प्रमुख अंग होता है वो मस्तिष्क होता है और इससे स्मरण क्षमता क्षीण होती है, यानी कि मेमोरी लॉस होती जाती है। और इस बीमारी हेतु जो उत्तरदायी प्रोटीन होता है वो होता है बीटा एमिलाइड प्रिकर्सर प्रोटीन। यानी आपकी बॉडी में अगर बीटा एमिलाइड प्रिकर्सर प्रोटीन लगातार बढ़ता जा रहा है तो आपको अल्जाइमर जैसी प्रॉब्लम होगी और इसमें व्यक्ति को भूलने की बीमारी बढ़ती चली जाती है। और इसी तरीके से पार्किंसन रोग मस्तिष्क के कुछ भाग में डोपामाइन की कमी के कारण होता है। जब डोपामाइन आपका कम रिलीज होता है, क्योंकि बॉडी में इवन की जब ब्रेन में जब डोपामाइन की प्रॉपर मात्रा जो है कि रिलीज होती है तो डोपामाइन आप एक और हार्मोन होता है, ठीक है। डोपामाइन क्या होता है? हार्मोन होता है जो हमारे ब्रेन के न्यूरॉन्स को, मस्तिष्क को एक संकेत देने का काम करता है कि भाई हमें कौन सा काम करना है। पैर में अगर कांटा चुभ गया तो हम क्या करेंगे, अगर हमारा हाथ गर्म पानी में चला गया या आग में चला गया तो हमें क्या करना है। तो डोपामाइन आपको एक आदेश देता है। लेकिन जब बॉडी में डोपामाइन कम रिलीज होता है, यानी डोपामाइन हार्मोन की सिक्रेशन बहुत कम होता है, तो ऐसे में क्या होता है, पार्किंसन रोग लगातार बढ़ता चला जाता है, क्योंकि व्यक्ति को पता ही नहीं होता है कि हमें क्या करना चाहिए और कब करना चाहिए, ये प्रॉब्लम होती है। फिर वहीं अगर हम बात करें एनोस्मिया, अघ्राणता या गंध अग्राह्यता रोग, यानी जहां पे सूंघने की शक्ति ही खत्म हो जाती है, ये मनुष्य की सूंघने की शक्ति का नाश हो जाता है, तो इसी को बीमारी को हम कहते हैं एनोस्मिया। क्या कह देते हैं? एनोस्मिया बीमारी कहते हैं। आगे देखते हैं प्रदूषक अधिकता, ठीक है। प्रदूषक अधिकता की बात करें और बीमारी, तो पारा अगर एक प्रदूषण है, क्योंकि पारा भी बहुत प्रदूषण है भाई, जो कि सामान्य कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था मिलता है। पारा की कम अगर अधिकता होगी तो मिनीमाता बीमारी होगी, कैडमियम की अधिकता होगी तो इटाई इटाई रोग होगा, नाइट्रेट आयन की अधिकता होगी तो ब्लू बेबी सिंड्रोम होगा, फ्लोराइड आयन की अधिकता होगी तो फ्लोरोसिस यानी कि दांत की बीमारी होगी जिसमें विटामिन सी की कमी भी होती है। वहीं डीआरडीओ ने डिफेंस जो हमारा है सिस्टम, यानी जिसका मतलब होता है डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, इसने लुकोस्किन नामक एक हर्बल औषधि विकसित किया। हर्बल मतलब होता है प्राकृतिक औषधि, यानी कि आयुर्वेदिक औषधि, जिसे ल्यूकोडर्मा के उपचार हेतु प्रयोग किया जाता है। क्योंकि ल्यूकोडर्मा जो होता है वो सफेद दाग जैसी बीमारी होती है, सफेद दाग रोग, जिसको हम लोग त्वचा रोग कह सकते हैं, क्योंकि स्किन पे व्हाइट व्हाइट जो दाग हो जाते हैं इसको ल्यूकोडर्मा कहते हैं। और इसको समाप्त करने के लिए या इस बीमारी का इलाज करने के लिए लुकोस्किन नाम की बीमार जो दवा है उसको विकसित किया है डीआरडीओ ने। हालांकि और भी ऐसी बहुत सारी दवाइयों को विकसित किया है जो अभी हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ हम देखते हैं बीमारी और कारण की बात करें तो मैरास्मस एक बीमारी होती है, एक होती है क्वाशियोरकर। तो मैरास्मस क्या होता है, जब दीर्घकालिक आप उपवास रखते हो, ठीक है, और अगर प्रोटीन की आपके अंदर कमी होती है तो क्वाशियोरकर होता है।
तो मैरास्मस क्या होता है, जब आप बहुत लंबे समय तक आप उपवास रख लेते हो, और मैंने अभी आपको बताया कि अगर कोई व्यक्ति बहुत लंबे समय तक उपवास रखता है तो किडनी जो है कि सबसे अधिक प्रभावित होती है, मस्तिष्क सबसे कम प्रभावित होता है, और उसी तरीके की बीमारी को हम मैरास्मस भी कहते हैं। फिर यहाँ पे कुछ बीमारी है और उसके प्रभावित तक, जैसे फाइलेरिया अगर किसी को बीमारी होगी तो उसकी लसिका ग्रंथि प्रभावित होगी, इंसेफेलाइटिस अगर होती है तो मस्तिष्क प्रभावित होगा, फिर चाहे वो आपका जापानी इंसेफेलाइटिस हो, क्योंकि ये एक बुखार का प्रकार है जिसमें ब्रेन और उसके न्यूरॉन्स सबसे अधिक प्रभावित होते हैं, मैंने कल की क्लास में पढ़ाया था। फिर पीलिया की बात करें जिसको जॉन्डिस कहते हैं, तो सबसे अधिक इसमें प्रभावित होता है यकृत आपका। निमोनिया में फेफड़े प्रभावित होते हैं जो छोटे बच्चों को हो जाती है बीमारी। टाइफाइड जो कि एक फीवर होता है और इसमें आंतें बीमार पड़ जाती हैं, आंत जो होती है हमारे बॉडी की, छोटी आंत बड़ी आंत, ये प्रभावित सबसे अधिक होती है। अगर हम मायोपिया की बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे जो आंख से संबंधित बीमारियां हैं जो आंखों में होने वाली, तो सबसे पहले आती है इसमें मायोपिया। मायोपिया की बात करें तो, तो उसे हम दूसरी भाषा में निकट दृष्टि दोष भी कहते हैं, जिसमें निकट का साफ दिखता है जबकि दूर का अस्पष्ट या धुंधला दिखता है। तो ध्यान देना, अगर निकट दृष्टि दोष है तो उसमें निकट का तो दिख रहा है लेकिन दूर का नहीं दिखता। अगर दूर दृष्टि दोष वर्ड आता है तो उसमें दूर का दिख रहा है और नजदीक का नहीं दिखता। तो निकट दृष्टि दोष का मतलब होता है कि आपको निकट का तो दिख रहा होता है लेकिन दूर का नहीं दिख रहा होता है, जिसे हम मायोपिया बीमारी कहते हैं। और इसका इलाज अवतल लेंस से कर सकते हैं, या इंग्लिश में भी याद रखना कॉन्केव लेंस भी इसे कहते हैं। उसी तरीके से एक होता है हाइपरमेट्रोपिया, मायोपिया नहीं हाइपरमेट्रोपिया, जो कि दूर दृष्टि दोष है, जिसमें दूर का तो साफ दिखता है जबकि निकट का हमें धुंधला अस्पष्ट दिखाई देता है, और इसका उपचार जो है वो उत्तल लेंस यानी कि कॉन्वेक्स के माध्यम से हो सकता है। और इसी तरीके से एक और प्रॉब्लम आती है येलो स्पॉट नाम की बीमारी, अंध बिंदु या पीत बिंदु, और आंख के दृष्टि पटल यानी रेटिना के मध्य स्थित होती है। तो ये जो प्रॉब्लम होता है, या जो आ, मतलब प्रॉब्लम नहीं कह सकते, ये आपका एक बिंदु होता है, स्पॉट होता है, येलो स्पॉट, जहां से आपकी जो ब्लड वेसल्स होती है ना, रक्त वाहिकाएं, वो कनेक्टेड होती है। ये मतलब आंख के सबसे पिछले वाले पॉइंट पे होती है और ये रेटिना के मध्य स्थित होती है, जो कि रेटिना को हिंदी में दृष्टि पटल भी कहा जाता है। अब इसी तरीके से एक मोतियाबिंद बीमारी होती है जो सामान्यतः बुजुर्ग महिलाओं और पुरुषों में होती है। जब आदमी बूढ़ा हो जाता है, साठ पैंसठ साल से ऊपर हो जाता है, तो उसे दिखना बंद हो जाता है। क्यों होता है? क्योंकि ये रोग आंख के लेंस पर होता है। ध्यान देना, आंखों के लेंस पर होता है और ये अपारदर्शी होने पर होता है। जबकि ग्लूकोमा की बात करेंगे तो इस बीमारी में आंख के पीछे स्थित दृश्य तंत्रिका धीरे-धीरे नष्ट हो जाती है। तो मोतियाबिंद में क्या होता है, जो ये रोग होता है ये आंख के लेंस के अपारदर्शी होने पर होता है। जबकि ग्लूकोमा की बात करें तो इस बीमारी में आंख के पीछे स्थित दृश्य तंत्रिका धीरे-धीरे नष्ट हो जाती है।
मानव आंखों की पुतली एट्रोपिन, ध्यान देना, एट्रोपिन एल्केलाइड की अति तनु विलयन से फैलाई जाती है। मानव आंखों की पुतली एट्रोपिन एल्केलाइड के अति तनु तनु विलयन से जो है कि फैलाई जाती है। जो मानव आंखों की जो पुतली होती है ना आपकी आंखों के सामने, तो एट्रोपिन एल्केलाइड से फैलती है। फिर इसी तरीके से एक स्लीप एपनिया, स्लीप एपनिया एक निद्रा संबंधी विकार है जिसमें नींद में श्वसन प्रवाह बार बार रुकता है। जैसे आप सोते हो तो आपकी जो सांस लेने की दर होती है वो थोड़ी सी नॉर्मल हो जाती है। जैसे आप जगे हो, कोई काम कर रहे हो, तो काम करते समय आपको एनर्जी ज़्यादा ज़्यादा चाहिए होती है और ज़्यादा एनर्जी के लिए ज़्यादा बार क्या होता है, पंपिंग होती है, यानी आप श्वसन की क्रिया बहुत तेजी से करते हो, जिससे वायुमंडल में ऑक्सीजन जो होती है वो जल्दी आप ग्रहण करना चाहते हो और अपने बॉडी के अंदर की कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना चाहते हो जल्दी जल्दी करके, ये होता है। लेकिन रात में सोते समय आप कोई भी ऐसा वर्क नहीं कर रहे होते हो जिसमें एक्स्ट्रा एनर्जी की हमें आवश्यकता हो, तो ऐसी स्थिति में धीरे धीरे भी आप श्वसन करते हो और अपना काम चला लेते हो। लेकिन कभी कभी होता है, कुछ लोगों को ये बीमारी होती है कि श्वास की जो प्रवाह दर होती है वो भी बीच बीच में रुक जाती है, प्रॉब्लम में आती है और वो उठ के बैठ जाते हैं लोग, क्योंकि सांस रुकेगी तो तुरंत उठ के बैठ जाएंगे, और ये बीमारी कहलाती है स्लीप एपनिया। इसी तरीके से बायोलॉजिकल रीसर्फेसिंग जो एक वर्ड होता है, बायोलॉजिकल रीसर्फेसिंग या ज्वाइंट रीसर्फेसिंग, यह एक आधुनिक शल्य तकनीक, ऑपरेशन तकनीक है जिसके द्वारा घुटने के जोड़, नितंब के जोड़, नितंब मतलब आपके जो कूल्हे होते हैं उनके जोड़ और एड़ी के जोड़ों आदि का उपचार किया जाता है। मदिरा या शराब के अति सेवन करने से यकृत का शोषण रोग यानी कि लीवर सिरोसिस होता है। अगर आप ज़्यादा शराब पीते हो तो आपको लीवर सिरोसिस हो सकता है, यकृत का शोषण रोग। ओरल सब म्यूकस फाइब्रोसिस बीमारी का कारण तंबाकू युक्त गुटखा का सेवन है। अगर आप तंबाकू युक्त गुटखा का सेवन कर रहे हो तो आपको ओरल सबम्यूकस फाइब्रोसिस का बीमारी होगी और इसमें मुंह के अंदर का जो भाग होता है वो कठोर हो जाता है, जिससे खाने पीने या बोलने आदि में समस्या होती है, क्योंकि ये जो साइड के जबड़े होते हैं जो आप प्रॉपर मुंह खोल पाते हैं, जैसे कभी आप जमाई लेते हो तो आपका मुंह बहुत तेजी से खुलता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा खुलता है। और लेकिन अगर आप इस तरीके का तंबाकू युक्त गुटखा का प्रयोग कर रहे हो तो आपको ये जब बीमारी हो जाएगी ओरल सबम्यूकस फाइब्रोसिस, तो आप जमाई भी लोगे ना तो बहुत छोटा सा मुंह खुलेगा, या यूं कहें कि अब जब छोटा मुंह हो गया तो आपको अगर कोई खाने का बड़ा टुकड़ा खाना है, बड़ा बाइट खाना है, चिकन खाना है, लेग पीस खाना है, तो आप उसे प्रॉपर नहीं खा पाओगे, क्योंकि आपका मुंह बहुत छोटा सा हो गया, बहुत छोटा मुंह खुलेगा आपका, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम होती है यहाँ पर। अब देखिए ये जो लास्ट की क्लासेस हैं आज और कल की, इसमें मुख्यतः आपको फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन ही मिलेंगी, जबकि इससे पहले हम लोगों ने plant tissue, human tissue, human body, इन सभी के बारे में बहुत डिटेल स्टडी कर लिए, जहां से जो जो प्रश्न आ सकते हैं और उनके बारे में जो डिटेल जानकारी है वो भी हम लोगों ने बहुत अच्छे से कॉन्सेप्चुअल तरीके से तैयार किया है। अगर आप लोगों ने उन क्लास को नहीं देखा है तो मैं सजेस्ट करूंगा कि उन क्लास को जरूर देख लीजिएगा, जो आपके लिए बेनिफिट रहेगी।
आगे देखते हैं, पीलिया की बात करें जिसको हम लोग जॉइंडिस भी कहते हैं, तो जॉइंडिस से यकृत प्रभावित होता है और इसमें यकृत कोशिकाएं रक्त से बिलिरुबिन को ग्रहण नहीं करती हैं, ध्यान देना, और जिससे पीले बिलिरुबिन की मात्रा रक्त में बढ़ जाती है और यह रक्त पूरे शरीर में पहुंच के शरीर को पीला कर देता है। तो पीलिया का मतलब क्या होता है? बॉडी का कलर पीला होना। जैसे गांव के लोग क्या कहते हैं, भाई तुम्हारी आंखें पीली हो रही, तुम्हारे नाखून चेक करेंगे और कहेंगे नाखून भी पीला हो रहा है अंदर से, उसमें ब्लड की कमी हो रही है। तो ब्लड की कमी नहीं होती है, असल में ब्लड तो रहता है लेकिन उस ब्लड का कलर लाल होने की जगह पीला हो जाता है। क्यों? क्योंकि हमारे ब्लड में बिलिरुबिन होता है दोस्तों, और बिलिरुबिन को ग्रहण करने का काम होता है कौन करता है? यकृत करता है, लीवर करता है, जो रक्त से बिलिरुबिन को अलग कर लेता है और रक्त रेड कलर का बना रहता है। लेकिन जब यकृत की कोशिकाएं यानी लीवर की कोशिकाएं ढंग से फंक्शनिंग नहीं करती हैं, ढंग से काम नहीं करती हैं, तो रक्त में जो बिलिरुबिन होता है उसको छान नहीं पाती और जिससे धीरे धीरे रक्त में बिलिरुबिन की मात्रा बढ़ती चली जाती है और बिलिरुबिन जो पीले रंग का होता है वो पूरे के पूरे लाल रक्त को क्या करता है, पीला रक्त में कन्वर्ट करता है और हमारी पूरी बॉडी पीले रंग की दिखने लगती है। यहां तक ये चीज समझ में आ गई होगी। और आगे चलते हैं तो एक और बीमारी होती है जिसे हम लोग कहते हैं ब्राइटस रोग, इसको यूरेमिया भी कहते हैं। ध्यान देना, यूरेमिया अर्थात रक्त में यूरिया की मात्रा बढ़ जाती है और इसमें किडनी प्रभावित होती है, क्योंकि जब किडनी के द्वारा ब्लड का फिल्टर किया जाता है, यानी कि रक्त का शोधन किया जाता है, रक्त को छाना जाता है, फिल्टर किया जाता है, तो ऐसे में यूरिया को जो है कि छानना बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि यूरिया को छानने के लिए अधिक मात्रा में पानी की आवश्यकता होती है। तो इससे यूरेमिया नाम का रोग होता है जिसे हम ब्राइटस रोग भी कहते हैं। और अगर आपके रक्त ग्लूकोज स्तर सामान्यतः व्यक्त किया जाता है किस तरीके से, ये देख लो आप जरा। जब आप चेकअप कराने जाते हो डायबिटीज वगैरह का, तो ये देखा जाता है कि आपके ब्लड में शुगर कितनी है, यानी कि ग्लूकोज कितनी है, तो उसको जो मापन किया जाता है वो मिलीग्राम प्रति डेसी लीटर की मात्रा में। जैसे एग्जाम्पल के रूप में कि रक्त में ग्लूकोज की मात्रा अगर आपको बतानी है तो 120 मिलीग्राम प्रति 100 मिलीलीटर, यानी कि 100 मिलीलीटर ब्लड में आपके 120 मिलीग्राम ही केवल ग्लूकोज है। तो ये मात्रक होता है, यानी मिलीग्राम पहले होता है और डेसीलीटर बाद में। मिलीग्राम जो होता है ये ग्लूकोज की मात्रा को दर्शाता है और डेसीलीटर जो होता है ये रक्त की मात्रा को दर्शाता है कि कितना रक्त है और कितनी ग्लूकोज है। अब रक्त में ग्लाइकोसिलेटेड हीमोग्लोबिन, ध्यान दीजिएगा H B A one A C, रक्त में ग्लाइकोसिलेटेड हीमोग्लोबिन का मापन मधुमेह प्रबंधन के लिए लाभदायक है, it means कि डायबिटीज के मैनेजमेंट के लिए। कॉफी, चाय, मदिरा पान के सेवन से शरीर में एडीएच हार्मोन की मात्रा घट जाती है और जिससे मूत्र की मात्रा बढ़ने से बार-बार मूत्र त्याग की इच्छा होती है तथा शरीर का निर्जलीकरण हो जाता है। इसीलिए आप देखोगे कि अक्सर, अ, जिन व्यक-, व्यक्तियों को या जिन लोगों को पेशाब की समस्या होती है, बार-बार पेशाब करते हैं, तो उनको चाय मना कर दी जाती है, कॉफ़ी भी मना कर दी जाती है और मदिरा पान भी मना कर दिया जाता है, क्योंकि चाय और कॉफ़ी में क्या होता है, चीनी मिलाई जाती है या निकोटिन भी पाई जाती है। तो इस वजह से कैफीन पाई जाती है। तो इस वजह से क्या होता है, उनको बार बार मूत्र त्याग करने की इच्छा बढ़ती है और वो जब बार बार पेशाब करते हैं तो इससे उनकी बॉडी में क्या होता है, निर्जलीकरण हो जाता है, यानी कि पानी की कमी हो जाती है और जिससे व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है, क्योंकि जिस व्यक्ति के शरीर में जब पानी ही नहीं है तो दिक्कत बढ़ेगी। अच्छा, मेथी आपने खाया होगा, आपके घरों में छोटे छोटे वो जो पीले के से दाने होते हैं, हालांकि वो लेटेक्स होता है, ठीक है, दूध को सुखाकर जो है कि बनाया जाता है मेथी। तो मेथी हमारा मसाले के अंतर्गत आता है और मेथी के बीज रक्त शर्करा को सामान्य रखते हैं, यानी कि रक्त का जो ग्लूकोज होता है उसे सामान्य रखते हैं और कोलेस्ट्रॉल को भी कम रखते हैं। और ये मधुमेह के रोगी के लिए बहुत लाभदायक होता है। मेथी का सेवन करना, मेथी का पानी पीना, किसी भी चीज़ को मेथी के साथ छौंक के साथ खाना, सब्जी वगैरह मेथी डालना बहुत बेहतर होता है। हालांकि डायबिटीज उपचार के लिए इंसुलिन हार्मोन का आविष्कार किया था एफ जी बैंटिंग ने, क्योंकि ये जो अग्नाशय से जो बीटा सेल निकलती है, बीटा सेल पे आपको इंसुलिन मिलता है, हार्मोन जो आपकी बॉडी में होता है और आपकी बॉडी में जो ब्लड सर्कुलेशन होता है तो ब्लड में जो ग्लूकोज होता है उसकी मात्रा को नियंत्रित करता है, ठीक है। अगर इंसुलिन की कमी होगी तो ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाएगी और आपकी डायबिटीज बढ़ जाएगी, और अगर इंसुलिन की मात्रा ज़्यादा हो गई तो आपकी ब्लड में ग्लूकोज की कमी भी होने लगेगी। तो इसीलिए जिन लोगों को मधुमेह हो जाता है और उनकी जब बॉडी में इंसुलिन की मात्रा नहीं बन पाती जो कि ब्लड से ग्लूकोज को अलग करे, तो ऐसी समस्या में इनके लिए इंसुलिन का फिर इंजेक्शन लगाया जाता है और इंसुलिन हार्मोन का खोज एफ जी बेंटिंग ने किया था। क्लियर है ये बात? अब आगे देख लेते हैं कि कोरोनरी धमनी बाईपास सर्जरी में जो रक्त वाहिका ग्राफ्ट हेतु प्रयोग की जाती है वह सीने के वक्ष स्थान से ली गई धमनी होती है। यानी जनरली क्या होता है, वैसे तो बाईपास सर्जरी आप कहीं से भी कर सकते हो, लेकिन जो कोरोनरी धमनी होती है, जो हार्ट की होती है, उसके लिए जब आप सर्जरी करते हो तो सीने का जो वक्ष स्थान होता है, यानी कि जो स्तन वाला स्थान होता है, वहीं से हम धमनी को लेते हैं, वहीं से हम इसके लिए बाईपास सर्जरी करते हैं। और हृदय रोगी विभाग को क्या कहते हैं, कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट भी कहते हैं, यानी कि कैथ लैब भी इनको कहा जाता है इन शॉर्ट। तो कार्डियोलॉजी तो सभी को पता है, लेकिन जब उसमें कैथ लैब कह देगा छोटा सा कि ये किस विभाग से संबंधित है, तो ये हृदय रोग के विभाग से संबंधित होता है कैथ लैब, जिसको हम लोग कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट भी कहते हैं। फिर आगे देखते हैं, और अब हम धीरे धीरे मनुष्य के रोगों से निकलकर पादपों के रोग की तरफ बढ़ेंगे, क्योंकि यही वो रोग हैं दोस्तों जहां से प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं Biology में, और कहीं से ज्यादा प्रश्न आने की संभावना नहीं होती है। तो आगे यहाँ पर देखते हैं कि जीरोप्थैल्मिया नेत्र में विटामिन ए यानी रेटिनॉल की कमी से होने वाला एक प्रमुख रोग है और जिसमें कॉर्निया की कोशिकाएं सूखने लगती हैं। तो जीरोप्थैल्मिया कहाँ की बीमारी है? ये आंखों में होने वाली बीमारी है। किसकी कमी से होता है? रेटिनॉल की कमी से होता है। और इसमें क्या प्रभावित होता है? तो कॉर्निया प्रभावित होती है, यानी इसकी कोशिकाएं सूखने लगती है। अब इसी एक पॉइंट से आपके तीन प्रश्न बन गए, ठीक है। तो तीनों अलग अलग प्रश्न है और हो सकता है एग्जामिनर किसी भी प्रश्न को उठा के पूछ ले। फिर वहीं पे औषधि वितरण में काम आने वाले तो औषधि वितरण में जो काम आने वाली वेजिटेरियन खाली संपुट ब्लैंक कैप्सूल मांडी से बना होता है, जबकि नॉन वेजिटेरियन खाली संपुट स्लेस यानी कि जिलेटिन से निर्मित होते हैं, जो पेट में जाकर आसानी से गल जाते हैं। अब खाली संपुट का मतलब क्या होता है दोस्तों? आप सभी ने, मैं ये मान सकता हूं कि जितने भी आप लोग हो, वैसे तो बेहतर चीज़ नहीं मानी जाती कि भाई आप किसी तरीके की दवा खाओ, लेकिन आपने जब दवा खाई होगी तो एक कैप्सूल देखा होगा इस तरीके से, ठीक है, जो रेड एंड ब्लैक होता है, रेड ग्रीन होता है, ब्लू वाइट होता है, किसी भी कलर का। लेकिन कभी-कभी आप देखोगे कैप्सूल अगर कभी खोल के देखना या जाके मार्केट में कोई भी कैप्सूल ले लीजिए एक रुपए का, बीकासुल कैप्सूल भी ले सकते हो, जो जनरली मुंह में छाले हो जाने पे लोग खाते हैं विटामिन की कमी से। तो आप उस कैप्सूल को खोलोगे तो अंदर या तो पाउडर होते हैं या बहुत छोटे-छोटे दाने होते हैं, आप उसे निकाल दो, उसे गिरा दो, तो आपके पास क्या बच गया, एक खाली सा प्लास्टिक बच गया, ठीक है। अब बात आती है कि ये क्या प्लास्टिक ऐसी है जो हम डायरेक्ट अपने पेट में सेवन कर रहे हैं, ये गलेगी कि नहीं? तो ये दोस्तों अगर वेजिटेरियन वाली होगी तो वो बनी होगी मांडी यानी स्टार्च से, और अगर नॉन वेजिटेरियन होगी तो वो बनेगी स्लेस यानी जिलेटिन से। और ये दोनों ही प्रकार की जो कैप्सूल होते हैं ये दोनों ही प्रकार के आसानी से पेट में जाकर गल जाते हैं, यानी ये बचते नहीं हैं। तो इन्हीं को कहा जाता है संपुट, यानी कि जो खाली संपुट होते हैं। तो ये तो थे दोस्तों ह्यूमन बॉडी के रोग। अब हम चलते हैं पादप के रोग जो कि आपसे पूछे जाते हैं। तो अगर हम बात करें कि पादपों को मुख्य रूप से कौन-कौन प्रभावित कर सकता है, तो भाई पादपों को आप देखोगे कि तो पादप में जो होने वाले रोग होते हैं वो मुख्य रूप से देखो विषाणुओं से भी होते हैं, जीवाणुओं से, सभी चीजों से होते हैं। लेकिन यहाँ पर जो पहला ही पॉइंट है कि वायरस जो होते हैं वो संक्रमित कर सकते हैं। किसे किसे संक्रमित करेंगे बताओ? अच्छा, जीवाणुओं को कर सकते हैं बिल्कुल। और मैंने आपको बताया भी था कल की क्लास में, बैक्टीरियोफेज नाम का एक वर्ड यूज किया था मैंने, जीवाणु भोजी, जो कि ऐसे वायरस होते हैं जो जीवाणुओं को संक्रमित करके उन्हें खा जाते हैं। फिर वो कवकों यानी कि फंगस को भी वायरस कर सकते हैं, इन्फेक्शन, पादपों को भी कर सकते हैं, जंतुओं को भी और मानव को। यानी वायरस एक ऐसा खतरनाक प्राणी है या वायरस एक ऐसी मतलब कह सकते हो कि जीव है जो कहीं ना कहीं सबको प्रभावित करता है। तो आइए देखते हैं हम कुछ रोग जो कि वायरस होते हैं, कुछ पादप में होते हैं, कुछ अलग-अलग कवक से होते हैं, जीवाणु से, तो उनको देख लेते हैं। जैसे अगर हम बात करें कि खट्टे नासर, जो खट्टे नासर की बीमारी होती है ये जीवाणुओं से होती है। गन्ने की जो लाल सड़न, जैसे गन्ना क्या होता है जब आप कभी खा रहे होगे और अंदर से कभी-कभी गन्ने में एक बहुत छोटा सा छेद होता है, लेकिन आप छीलते हो तो गन्ना क्या होता है पूरी की पूरी एक जो पीस होता है वो अंदर से लाल लाल हो जाता है, खराब सा हो जाता है और आपका वहां पे टेस्ट कड़वा सा हो जाता है गन्ने का, तो वो कवक की वजह से होता है। और आलू का जो कृष्णकांत रोग होता है वो ऑक्सीजन की कमी से होता है। गेहूं का जो सेहू रोग होता है ये सूत्र कृमि यानी कि कीट से होता है। तो ये अलग अलग प्रकार के रोग होते हैं। फसल और यहाँ पे रोग फिर से, तो आलू में क्या रोग मिलता है आपको? पिछैती झुलसा या अगैती झुलसा भी मिलता है। बाजरा का अरगट रोग होता है। चना में उकठा यानी ये विल्ट रोग होता है। हालांकि ये जो विल्ट रोग होता है ये केवल चने में नहीं होता है, बल्कि पूरी की पूरी मुख्य रूप से दलहनी फसलों का ये रोग है। तो आपको आगे अरहर दिख सकता है, मटर दिख सकता है, तो ये सभी दलहनी फसलें होती हैं। तो आपको परेशान नहीं होना है कि उकठा केवल चने में होता है, बल्कि ये इनमें भी हो सकता है।
मटर में देखेंगे तो मटर में बुकनी रोग होता है। और बुकनी क्या होता है, अगर आपने मटर की खेती की होगी या कभी मटर के खेतों में गए होंगे तो आपने देखा होगा उनकी पत्तियों पे सफेद सफेद क्या होता है, एक पाउडर सा गिरा होता है मौसम की वजह से। हालांकि जाड़े में होता है ये, तो आपको लगता है कि ओला गिरा हुआ है, पाला गिरा हुआ है, या आप कह देते हो उसे क्या कहते हो कि ये एक तरीके से ओस गिरी हुई है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। वो उस पर एक सफेद सा पाउडर गिरा होता है जो बुकनी कहलाता है, बुकनी रोग होता है। और आगे देखते हैं और बीमारियां क्या है। जैसे सरसों में क्या होता है, सफेद गेरुई नाम की बीमारी होती है, ये भी वही पाउडर वाली ही बीमारी होती है। बाजरा में कंडुआ होता है, मूंगफली में टिक्का रोग होता है जो कि कवक से होता है। अरहर में उकठा, देखिए मैंने अभी बताया चने में था, फिर यहाँ अरहर में हो गया, क्योंकि जो उकठा रोग होता है जिसको हम विल्टिंग रोग भी कहते हैं, यह मुख्यतः पौधों के पत्तियों से संबंधित होता है और इस रोग से पत्तियां सूखने लगती हैं। मुख्यतः दलहनी व तिलहनी फसलों को प्रभावित करता है, चाहे फिर वो अरहर हो, चना हो, गन्ना हो, दाल हो, किसी प्रकार की, तो ये दलहनी और तिलहनी दोनों प्रकार की फसलों को प्रभावित करता है। तो इसमें क्या होता है, मुख्यतः पत्तियां सूखने लगती हैं। अब यहाँ पर आप देखोगे कि मक्के की जो सफेद कली होती है या पत्तियों का शीर्ष का सफेद होना, ये जिंक की कमी से होता है। जैसे जैसे इनमें जिंक की कमी होती जाती है वैसे वैसे ये प्रॉब्लम बढ़ती है। पौधों में व्हाइट बड रोग जो होता है वो भी जिंक की कमी से होता है। अच्छा, जिंक को हिंदी में क्या बताते हैं, क्या बोलते हैं, कमेंट सेक्शन में बताना। पायरिला ये गन्ने की फसल का कीट होता है और यह पत्तियों एवं तने में सुराख कर देता है। आप देखोगे गन्ने में भी सुराख होता है, पत्तियों का में भी होता है, और गन्ने का जो तना होता है ना उसमें भी ये सुराख करता है पायरिला। सफेद किट की बात करें तो व्हाइट रस्ट, ये सरसों का एक महत्वपूर्ण कवक रोग है। किससे होता है ये? कवक रोग से होता है। फिर यहाँ पे और रोगों की बात करें तो जैसे गेहूं का एक रोग होता है गेरुई, मैंने आगे बताया आपको, सरसों का भी होता है सफेद गेरुई और इसका भी होता है। धान में एक रोग होता है जिसको हम लोग खैरा और झूठ कंड, ये इंपॉर्टेंट रोग है, ये पूछा जाता है आपसे एग्जाम में कई बार। गेहूं पर पाए जाने वाले दो प्रमुख कवक रोग होते हैं, एक होता है ब्लैक रस्ट और एक होता है स्मट, यानी कि काला किट और एक होता है स्मट। करनाल बंट रोग यह गेहूं का रोग होता है और यह भी कवक से होता है। धान का टुंगरो विषाणु प्रसारित होता है हरी पत्ती के फुदके द्वारा। It means कि जो धान का जो टुंगरो रोग होता है वो विषाणुओं के द्वारा प्रसारित होता है, जिसमें हरी पत्ती के फुदके हो जाते हैं। अब आगे देखते हैं तो भिंडी में पीत वर्ण सिरा की जो बीमारी होती है ये सफेद मक्खी से होती है, जिसको हम लोग येलो वाइन मौसिक भी कहते हैं, येलो वाइन मौसिक भी कहते हैं। यानी कि जो पीत वर्ण सिरा होता है, आपने देखा होगा भिंडी की पत्तियां जो होती हैं वो टिप पर धीरे धीरे पीली होती चली जाती हैं। और इसी तरीके से स्पॉन्जी टिश्यू, स्पॉन्जी टिश्यू जो स्पॉन्जी ऊतक होते हैं, ये एक ऐसा विकार होता है जो मुख्यतः अल्फांसो आम की गुणवत्ता को प्रभावित करता है और जिससे आम कच्चे और अम्लीय रह जाते हैं, क्योंकि एक समय पे भारत का जो आम निर्यात था वो कम होने लगा था इस आम का स्पेशली। तो पता किया गया कि क्यों इसका निर्यात कम किया जा रहा है, क्यों इसमें बीमारी हो रही है, कौन सी हो रही है, तो उसे कहते हैं स्पॉन्जी टिश्यू, जिसकी वजह से आम कच्चे रह जाते हैं और खट्टे रह जाते हैं, अम्लीय रह जाते हैं। आगे देखते हैं आनुवंशिक इंजीनियरिंग की बात करें तो चलिए ये तो आपके चैप्टर्स कंप्लीट हो गए, ह्यूमन बॉडीज जो इन्फेक्शन थे, रोग थे, और प्लांट बॉडी में जो रोग हो सकते थे। अब हम चलते हैं साइंस के बाद टेक्नोलॉजी वाले पार्ट में, क्योंकि कई सारे प्रश्न अभी भी ऐसे हो रहे हैं पीसीएस में और आरओ में जो टेक्नोलॉजी के पार्ट से ज़्यादा प्रश्न अब बनने लगे। एक तो होता है जनरल साइंस, जो कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology से बेसिक प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसमें Biology तो हमने कंप्लीट कर ली, लेकिन कल की क्लास में पूरी की पूरी Biology में साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाला जो पार्ट है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। और अब मैं शुरू करूंगा फिजिक्स को, हो सकता है क्योंकि आप देखोगे कि या फिर फिजिक्स की जगह मैं World Geography भी शुरू कर सकता हूँ। एनवायरनमेंट ऑलरेडी चली रही है, वो भी कंप्लीट हो जाएगी। इंडियन और मॉडर्न, मतलब इंडियन और Indian polity, Indian geography complete हो चुकी है। मॉडर्न हिस्ट्री को मैम आज से शुरू कर देंगी, क्योंकि उनकी प्रॉब्लम जो दूर हो गई है, काफ़ी आराम मिल गया उनको, तो वो भी आज से शुरू कर देंगी। और अगर आप लोग भी चाहते हैं कि ये PDF आपके पास भी हो, जिससे आप तैयारी कर सकें, रिवीजन कर सकें, तो PDF को आप परचेस कर सकते हैं, खरीद सकते हैं, जिसके लिए वीडियो के नीचे दिए गए WhatsApp नंबर पे आप मैसेज करेंगे, वहाँ पे इंक्वायरी करेंगे PDF के लिए, तो सारी डिटेल आपको वहाँ पर मिल जाएगी और जिसके बाद आपको PDF तुरंत के तुरंत वहाँ पर भेज दी जाएगी हमारे स्टाफ के द्वारा। तो अब हम चलते हैं इसमें आनुवंशिक इंजीनियरिंग और बायोटेक्नोलॉजी, यानी Biology का ही एक और आगे का पार्ट होता है बायोटेक्नोलॉजी। तो इसमें अगर आप देखोगे कि बायोटेक्नोलॉजी और उसमें आनुवंशिक, आनुवंशिकता, ये सब बीमारी किससे संबंधित है, ये Biology के चैप्टर है। तो अब इसमें भी जेनेटिक इंजीनियरिंग की जा रही है, तो इसलिए इसका एक एडवांस वर्जन होता है जिसको हम Biology का एडवांस वर्जन कहते हैं, तो इससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अगर आप देखोगे पुनर्योगज डीएनए प्रौद्योगिकी, जिसको हम लोग कहते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए प्रौद्योगिकी, ये आनुवंशिक इंजीनियरिंग जीनों को स्थानांतरित होने देता है। कहाँ कहाँ से हो सकता है, मतलब ये जो डीएनए टेक्नोलॉजी है जिसके माध्यम से हम एक स्थान से दूसरे स्थान में जीन का ट्रांसप्लांट या जीन का ट्रांसफर कर सकते हैं। तो जैसे पौधों की विभिन्न जातियों में कर सकते हो, जंतुओं से पौधों में कर सकते हो, सूक्ष्म जीवों से उच्चतर जीवों में भी कर सकते हो। तो इसका मतलब बहुत सारे वेरिएशन या बहुत सारे ऑप्शन होते हैं जहां से आप डीएनए टेक्नोलॉजी के माध्यम से एक जीन को निकालकर आप पौधों की विभिन्न प्रजाति में डाल सकते हो, या जंतुओं से निकालकर आप पौधों में डाल सकते हो, जिससे जिन पौधों में होने वाली जो बीमारियां हैं, कवक से, वायरस से, जीवाणु से, तो उनके जीन अगर हम पहले से ही उन पौधों में डाल दें तो कहीं ना कहीं वो जीन क्या करेंगे, प्रतिरोधक क्षमता को डेवलप कर लेंगे और उनके खिलाफ लड़ सकेंगे। या फिर सूक्ष्म जीवों से निकालकर आप उच्चतर जीवों में डाल सकते हो। क्लियर है। और उसी तरीके से इसके जो चरण होते हैं, तो आप इसके चरण को जरा ध्यान से पढ़ लीजिएगा कि पुनर्योगज डीएनए प्रौद्योगिकी में आप कैसे काम करोगे। पहले उस आनुवंशिक पदार्थ यानी जीन की पहचान करोगे, फिर उसका डीएनए का विखंडन करोगे यानी उसको अलग करोगे, फिर इच्छित डीएनए खंडों का पृथक्करण करोगे जो हमें चाहिए डीएनए, ठीक है, और रुचि वाले जीन का परिवर्तन करोगे। फिर जो डीएनए पूरी एक जीन की क्या होती है, सीक्वेंसिंग होती है, एक छल्ला होता है, तो वहां से जो हमारा रुचि वाला जीन है हम उसे उठाएंगे और डीएनए खंड को वाहक में जोड़ दिया जाएगा। पुनर्योगज डीएनए का पोषी कोशिका अथवा जीव में स्थानांतरण हो जाएगा और बाह्य जीन उत्पाद की प्राप्ति होगी और प्रवाहिक प्रक्रिया हो जाएगी।
अब यहाँ पर एक वर्ड आता है जो कि यूपीएससी ने 2020 में ही पूछा था कि प्रायः चर्चा में रहने वाला कैस नाइन प्रोटीन क्या है, क्रिस्पर कैस नाइन। प्रायः चर्चा में रहने वाला जो कैस नाइन प्रोटीन है ये क्या है, तो आप देखो कि टारगेटेड जीन एडिटिंग में प्रयुक्त आणविक कैंची है, ठीक है। तो ये एक प्रकार की कैंची होती है जो कि आपके जो बॉडी में जो जीन होता है उसे एडिट करने के लिए, अर्थात उसे काटने के लिए, तो इसको हम लोग कैस नाइन भी कहते हैं, क्रिस्पर कैस नाइन भी कह देते हैं। अब यहाँ पर एक और टेक्नोलॉजी आती है जिसको हम लोग कहते हैं प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर। न्यूक्लियर मतलब क्या होता है, नाभिक होता है, और प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर यानी कि प्राकेंद्रित स्थानांतरण का प्रयोग संतान में होने वाले सूत्र कणिका यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया संबंधी आनुवंशिक, जिसको एमटीडीएनए रोगों के प्रसार को रोकने के लिए किया जाता है। तो सूत्र कणिका क्या होती है, माइटोकॉन्ड्रिया। तो इसमें जो हम टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हैं उसे हम प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर भी कहते हैं। डॉली भेड़ की बात करें तो सर्वप्रथम क्लोन की गई स्तनी थी, स्तनधारी थी, और इसे क्लोनिंग तकनीक द्वारा विकसित किया गया था उन्नीस सौ छियानवे में स्कॉटलैंड में। 2003 में फेफड़ों की बीमारी के कारण इसका निधन भी हो गया। अब एनडीआरआई की बात करें जो करनाल हरियाणा में स्टैब्लिश है, national dairy research institute Karnal द्वारा, जो कि हरियाणा में स्थित है। 2009 में विश्व में भैंस के पहले क्लोन बछड़े समरूपा को विकसित किया गया और जून 2009 में उसके बाद गरिमा का जन्म कराने में भी सफल रहे। यानी कि हम क्लोनिंग पद्धति से ये देख रहे हैं कि जो हमारे यहाँ मवेशी हैं या जो जीव जंतु हैं, जो जानवर हैं, जो कि संवेदनशील है या जिनकी प्रजाति समाप्त होने वाली है, तो हम उन्हें इसके माध्यम से बचा सकते हैं कि नहीं बचा सकते हैं। तो यही चीज हम देख रहे थे। उसी तरीके से दुबई स्थित ऊंट प्रजनन केंद्र में दुनिया की पहली मादा क्लोन यानी ऊंट 2009 में विकसित की गई थी और जिसका नाम रखा गया था इंजॉज रखा गया, क्योंकि दुबई में ऊंट जो है कि बहुत ज़्यादा यूज किए जाते हैं, मतलब ऊंट ही वहाँ पे एक तरीके से मुख्य साधन है सवारी यातायात के, तो ऊंटों को डेवलप किया जा रहा था वहाँ पे और वहीं पर जो है कि दुनिया का पहला मादा क्लोन ऊंट 2009 में विकसित की गई। फिर क्लोन की बात करें तो जो क्लोन बनाया जाता है मतलब कि बिल्कुल टू कॉपी लगता है और ये अलैंगिक विधि द्वारा डेवलप किया जाता है, उत्पन्न किया जाता है। अब जैसे ये बताइए, अगर माता और पिता आपस में सेक्स करते हैं, इंटरकोर्स करते हैं और अपने एक नए बच्चे को जन्म देते हैं, तो यहाँ पे अलैंगिक है या लैंगिक है? तो आप कहोगे सर इसमें माता का लिंग और पिता का लिंग आपस में इंटरकोर्स किया है, it means कि लैंगिक विधि है। और लैंगिक विधि से बच्चे कभी-कभी क्या होता है, बिल्कुल समरूप पैदा होते हैं और कभी-कभी अलग होते हैं, क्योंकि उनका चेहरा नहीं मिलता। कोई कहता है कि भाई आंखें पिताजी पर गई हैं, कोई कहता है इनका फेस और खाने वाला मुंह माताजी पर गया है। तो ये एक तरीके से पद्धति होती है। लेकिन वहीं पर जब इन लिंगों का प्रयोग न करके एक तरीके से कह सकते हो कि अलैंगिक विधि से जब डेवलप किया जाता है तो पूरा का पूरा सेम टू सेम लगता है, जिसको हम कहते हैं जिरोक्स कॉपी, यानी कि क्लोन लग रहा है, तो वो अलैंगिक विधि से होता है। एक होता है इन विट्रो फर्टिलिटी, जिसको परखनली शिशु भी कहते हैं। इसके मामले में जो निषेचन होता है यानी कि जाइगोट जो होता है वो माता के शरीर के बाहर तैयार होता है।
और ये बने हुए भ्रूण को हम 6 से 48 घंटे के भीतर माता के गर्भाशय में प्रत्यारोपित किया जाता है। यानी जो आईवीएफ होती है, जिसको हम लोग परखनली शिशु, जैसे आपने मार्केट में सुना होगा कि इंदिरा आईवीएफ बहुत मार्केट में चलती है, मतलब बहुत जानी मानी इंदिरा आईवीएफ है। तो इसमें जो होता है ना, जो जाइगोट बनना चाहिए, जो माता के फिलोपियन ट्यूब के पास बनना चाहिए, वो नहीं बन पाता है, क्योंकि माता की यूट्रस में या फिलोपियन ट्यूब में कुछ कमी होती है, जिसकी वजह से वहां पे स्पर्म इस अंडाणु के साथ मिलकर जाइगोट नहीं बना पाते। तो आईवीएफ के द्वारा क्या होता है, माता का अंडाणु और पिता का स्पर्म लेकर लैब में, परखनली में एक जाइगोट तैयार किया जाता है। फिर उसके बाद जाइगोट जब बन जाता है तो उसको लेकर माता के गर्भाशय में 6 से 48 घंटे के अंदर एंट्री करा दी जाती है और फिर वहीं पे पूरे के पूरे भ्रूण का विकास प्लेसेंटा के पास होता है। तो इसमें किसी तीसरे पर्सन की एंट्री नहीं होती, इसमें माता और पिता दोनों की एंट्री होती है और कोई भी तीसरा व्यक्ति इसमें एंट्री नहीं करता, क्योंकि अंडाणु माता से मिलते हैं और स्पर्म पिता से मिलते हैं। समस्या ये होती है कि जो माता की गर्भाशय है वो कंसीव नहीं कर पा रही है प्रेगनेंसी, यानी जाइगोट को बनाने के लिए जो स्थिति चाहिए, आवश्यक इंपॉर्टेंट दशाएं चाहिए, वो अंदर नहीं मिल पा रही यूट्रस में। इस वजह से वो लैब में मिलती है और फिर लैब से जाइगोट तैयार होता है, फिर उसे माता के गर्भाशय में रख दिया जाता है, जिससे वो धीरे धीरे 9 महीने तक बच्चे तैयार होता है उसकी पेट में। आगे देखते हैं सूक्ष्म जीवी जैसे स्पेशली जीवाणु जो कि बीटी कपास के उत्पादन से संबंधित है, तो उसका नाम होता है बैसिलस थुरिंजिएंसिस। और इसमें जो जीन पाया था वो पाया था क्राई वन ए सी, ठीक है, इसी को निकाला था बैसिलस थुरिंजिएंसिस से क्राई वन ए सी निकाला जाता है। अब यहाँ पर हम स्टेम सेल की बात कर लेते हैं इसी में जरा। स्टेम सेल क्या होती है? स्टेम सेल बहुत इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक, क्योंकि यहाँ से यूपीएससी प्रश्न पूछता है और UPPCS भी पूछता है। ये प्राणी में जीवन भर स्वतः विभाजन क्रिया करती है, यानी कि ये प्राणी में जीवन भर स्वतः क्रिया करती है, अपने में ही टूटती रहती है ये कोशिकाएं, और ये अंगों के क्षतिग्रस्त ऊतकों की मरम्मत करती है। यानी इसके द्वारा हम क्या कर सकते हैं, जो भी ऊतक आपका टिश्यू अगर डैमेज हो जाता है तो हम उसकी रिपेयरिंग कर सकते हैं। ये एक या अधिक प्रकार की विशिष्ट कोशिकाओं को बनाने वाली क्षमता भी रखती है और ये भ्रूण के साथ साथ कई अंगों के ऊतकों में पाई जाती है। एक तो होता है जब प्लेसेंटा से जो भ्रूण निकलता है, मतलब जब बच्चा पैदा होता है तो वहां से उसे हम प्राप्त कर सकते हैं और बाकी बॉडी के और भी जगह से हम इसे प्राप्त कर सकते हैं। आगे देखते हैं, अब हम इसको देखते हैं कि कायिक कोशिका न्यूक्लिय जो अंतरण होता है, कायिक कोशिका न्यूक्लीय अंतरण प्रौद्योगिकी, जिसको हम लोग एस सी एन टी बोलते हैं, somatic cell nuclear transfer technology के द्वारा जंतुओं की जननीय क्लोनिंग की जाती है। कैसी क्लोनिंग की जाती है? जननीय क्लोनिंग की जाती है। तो एस सी एन टी क्या होती है? एक तरीके से क्लोनिंग की एक मेथड होता है, बस इतना आपको पता होना चाहिए। Somatic cell nuclear transfer technology, कायिक कोशिका न्यूक्लिक अंतरण जो होती है, ये एक प्रकार से क्लोनिंग की पद्धति होती है। अब चलते हैं हम जरा पेटेंट के बारे में भी जानकारी लेते हैं। तो पेटेंट अधिनियम 1970 के तहत क्या होता है? पेटेंट अधिनियम 1970 के तहत बीज को बनाने की जैव प्रक्रिया को आविष्कार करने, आविष्कार की श्रेणी से बाहर रखा गया था और अतः इसका भारत में पेटेंट नहीं कराया जा सकता। सितंबर 1958 में बौद्धिक संपदा अपीली बोर्ड गठित किया गया था, जो कि अर्धन्यायिक निकाय के रूप में भी है। यानी इसका मतलब हो गया कि पेटेंट आप किसी प्रकार की चीजों करा लो, लेकिन यहाँ पे जो Biology में जो बीजों का प्रति आवर्धन किया रहा है, नए नए बीजों को जो है कि जेनेटिकली चेंज किया रहा है, तो उसे हम पेटेंट के अंतर्गत नहीं रखेंगे, उसे हम पेटेंट के अंतर्गत नहीं रखेंगे। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि बोलगार्ड वन और बोलगार्ड टू, ये एक तकनीक होती है जिसमें आनुवंशिक रूप से रूपांतरित फसली पादपों का विकास किया जाता है, यानी कि पादप को जो विकसित करने के लिए एक तरीके की आनुवंशिक पद्धति होती है। और जैव पीड़कनाशियों, जैव कीटनाशक के रूप में जीवाणु, कवक, पुष्पीय पादप का प्रयोग किया जाता है। तो हम इसमें इन सब का भी प्रयोग कर सकते हैं। आगे देखते हैं तो टर्मिनेटर सीड्स टेक्नोलॉजी, जिसको टर्मिनेटर बीज प्रौद्योगिकी के माध्यम से एक फसल के बीजों में डाला जाने जो डाला जाने वाला जीन बीजों को बंद कर देता है, जिससे बीजों का केवल एक ही बार प्रयोग किया जाता है। It means कि इसके द्वारा क्या होता है कि जो हाइब्रिड बीज होते हैं उनका केवल एक ही बार प्रयोग किया सकता है, दोबारा उनमें प्रयोग नहीं किया सकता, वो उतनी फसल प्रोडक्शन नहीं देंगे। वहीं गोल्डन राइस की बात करें तो किसानों के साथ साथ उपभोक्ता के लिए भी यह लाभदायक है। क्यों लाभदायक है? क्योंकि इस चावल का जो पीलापन होता है वो बीटा कैरोटीन की अधिक मात्रा को प्रदर्शित करता है, और जब व्यक्ति में बीटा कैरोटीन जाएगा तो अच्छा रहेगा, और यह शरीर में विटामिन ए में परिवर्तित हो जाता है, और यह एक ट्रांसजेनिक चावल होता है, यानी इसका कहीं ना कहीं जेनेटिकली ट्रांसफर किया गया, जेनेटिकली मॉडिफिकेशन किया गया, और इसका बीटा कैरोटीन जीन डैफोडिल से प्राप्त होता है। किससे प्राप्त होता है? डैफोडिल एक फूल की प्रजाति होती है, इससे प्राप्त होता है। फिर यहाँ पर और भी पॉइंट आते हैं जिसको हम लोग कहते हैं एमनियोसेंटिसिस। एमनियोसेंटिसिस प्रसव पूर्व परीक्षण है। कैसा है? प्रसव पूर्व परीक्षण है, जिसे लिंग का पता लगाया जाता है और ये भ्रूण लिंग वगैरह पता लगाया जाता है, तो इसको हम लोग एमनियोसेंटेसिस कहते हैं। हालांकि अब इसको जो है कि दंडनीय अपराध माना जाता है, कानूनी अपराध होता है। जैव परत की बात करें, जो बायोफिल्म होती है, ये मानव ऊतकों के भीतर चिकित्सीय अंतर्रोपों पर बन सकती है, यानी मेडिकल इम्प्लांट्स पर बन सकती है, और साथ ही साथ जैव परत प्रतिजैविक प्रतिरोध को भी दर्शाती है, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस को भी दर्शाती है। बायोचिप की बात करें तो ये अर्धचालकों के समान ही एक चिप है जिसमें जैविक पदार्थ डीएनए, आरएनए, प्रोटीन होता है। तो जो बायोचिप होती है जो कि अर्धचालक होती है, सेमीकंडक्टर के समान होती है, जिसमें आपको जैविक पदार्थ के रूप में डीएनए, आरएनए और प्रोटीन देखने को मिल सकता है। वहीं जेनिको इंजीनियरिंग आनुवंशिक रोगों की पूर्व सूचना प्राप्त करने की एक तकनीक होती है। जो जेनिको इंजीनियरिंग है ये आनुवंशिक रोगों की पूर्व सूचना प्राप्त करने की तकनीक होती है। मुख्यतः गर्भ में स्थित शिशु के रोगों का पता लगाता है कि बच्चे को गर्भ के अंतर्गत कोई रोग तो नहीं हो रहा है। आगे देखते हैं यहाँ पर हम कि जेनेटिक इंजीनियरिंग में प्लाज्मिड का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? प्लाज्मिड का प्रयोग किया जाता है। और प्लाज्मिड क्या होता है? जीवाणु की गतिविधि संबंधी होता है। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग में हम जो प्लाज्मिड का प्रयोग किया जाता है, तो ये प्लाज्मिड क्या होता है? ये जीवाणु की गतिविधि संबंधी होता है। और जीवाणु भोजी, ये मैंने पहले भी आपको कल की क्लास में बताया था, विषाणु होते हैं जो जीवाणुओं को संक्रमित करते हैं। जीवाणु भोजी जिसे हम वायरस कहते हैं, इसका प्रयोग आनुवंशिक इंजीनियरिंग में भी किया जाता है, जेनेटिक इंजीनियरिंग में भी किया जाता है। शिशु का पितृत्व या पैतृकता सिद्ध करने के लिए डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, अंगुली छाप का प्रयोग कहता है। जैसे कहते हैं ना कि आप किसके बच्चे हो या पता नहीं चल पा रहा है, अनाथ हो या कैसे हो, तो उसकी पूरी जांच करने के लिए डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की जाती है और तब पता चलता है कि ये किसका बेटा है।
अंगुलियों के निशाने को या निशानों की बहुरंगी सतह पर उभर उभारने हेतु क्या प्रयुक्त किया जाता है? तो फ्लोरोसेंट पाउडर प्रयोग किया जाता है। और जब एक जीन दो या दो से अधिक भिन्न भिन्न लक्षणों को एक साथ नियंत्रित करता है तो वो कहलाता है बहुप्रभाविता। क्लियर है? अब जैसे एक जीन है तो हालांकि एक जीन एक लक्षण को कंट्रोल करता है, एक लक्षण को दिखाता है, लेकिन जब एक ही जीन बहुत सारे लक्षणों को दिखाने लगता है तो उसको हम बहुप्रभाविता भी कह देते हैं। क्या कहते हैं? बहुप्रभाविता कहते हैं। तो दोस्तों आज तो हमारा टॉपिक यहीं पर रहेगा और ये अब हमारा नेक्स्ट चैप्टर रहेगा जिसको मैं लास्ट चैप्टर भी कह रहा हूँ, विविध, क्योंकि विविध ही हर घटना चक्र का सबसे लास्ट सेगमेंट होता है। तो इसको हम लोग कल की क्लास में कंप्लीट करेंगे और यही हमारा आखिरी क्लास रहेगा Biology का। और अब मैं कल आपको, आप लोग कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि आपको World Geography पहले पढ़नी है या फिजिक्स पहले पढ़नी है या केमिस्ट्री पहले पढ़नी है, क्योंकि मैक्सिमम कोर्स आपका हो चुका है, ज़्यादा आपको परेशान नहीं होना है। बस आपको बार बार इसे रिपीटेशन करना, बार बार इसे रिवीजन करना है, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे प्रश्न आएंगे और यही प्रश्न आपके UPPCS में भी काम आएंगे। तो इस नोट्स को आप लोग परचेस कर सकते हो, जिसके लिए वीडियो के नीचे दिए गए WhatsApp नंबर पर मैसेज करिए और वहां से सारी डिटेल आपको मिल जाएगी और आप वहां से PDF को ईजिली परचेस कर सकते हो, प्रिंट आउट निकाल सकते हो और हमारी क्लास के साथ उसको रेगुलर स्टडी करते हो तो आपको ज़्यादा डबल बेनिफिट मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching. नया साल आपका शुभ रहे।